Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे संघ लोक सेवा आयोग यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ये नोटिफिकेशन है ये आपके सिविल सर्विसेज प्री एग्जाम 2023 के लिए जारी की गई है, जिसके लिए फ्रेंड्स आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और इसका जो नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस रिक्रूटमेंट से रिलेटेड जानकारी जो है वो फ्रेंड्स आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। लास्ट डेट जो है अप्लाई करने की वो फ्रेंड्स 21 फरवरी 2023 आपकी यहाँ पर रहेगी और जो जानकारी है वो फ्रेंड्स आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, साथ में फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहाँ से आप इसमें आवेदन करेंगे, जो कि ओटीआर है। अगर आपने ओटीआर का रजिस्ट्रेशन आपने नहीं किया हुआ है तो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन टैब पर। कैसे आवेदन करना है ओटीआर के माध्यम से, तो देखिए ओटीआर का जो फॉर्म अप्लाई का वीडियो है वन टाइम रजिस्ट्रेशन का वो आपके सामने अवेलेबल है। आप Jobrasta डॉट कॉम पर जाएंगे तो आप यहां पर चेक कर सकते हैं कैसे आप ओटीआर का रजिस्ट्रेशन अपना करेंगे। तो फ्रेंड्स ओटीआर का रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप मेल आईडी, मोबाइल नंबर या ओटीआर आईडी कोई भी एक ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लें, मोबाइल नंबर सेलेक्ट कर लें या मेल आईडी सेलेक्ट कर लें और यहाँ पर वो मेल आईडी देने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स एक ओटीपी आपकी मेल आईडी पर सेंड कर दी जाएगी। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करनी होगी और ओटीपी यहाँ पर फिल करने के बाद आप फ्रेंड्स इस सिक्योरिटी कोड को यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद लॉगिन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ओटीआर पर आने के बाद देखिए आप जैसे ही लॉगिन करेंगे आपको यहाँ पर देखिए जो आपका डैशबोर्ड है ये आपको मिल जाएगा। यहाँ पर अपनी एप्लीकेशन हिस्ट्री को आप चेक कर सकते हैं, कौन कौन से फॉर्म आपने फिल किए हुए हैं। इसके अलावा आप चाहें तो अपना व्यू प्रोफाइल कर सकते हैं और अपने प्रोफाइल को आप एडिट करना चाहें तो एडिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक टैब मिलता है लेटेस्ट नोटिफिकेशन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए आपको सिविल सर्विसेज प्री एग्जाम 2023 का ऑप्शन मिल जाएगा, जहां पर फ्रेंड्स आप देखिए जो पार्ट फर्स्ट है वो है आपके अपडेट या एडिट ओटीआर का। तो अगर आप एडिट करना चाहें तो आप यहां पर एडिट कर सकते हैं, नहीं एडिट करना है तो आप click here for part one के लिए इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर देखिए पेज आएगा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस का, जहां पर आपसे कहा गया है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने से पहले आप इन इंस्ट्रक्शंस को चेक कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है उससे पहले फॉर्म को आपको फिल करना है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो है वो आपको सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही फिल करना होगा। इसके बाद ये दो भागों में आपका डिवाइडेड है, तो आपको यहाँ पर सबसे पहले जो पार्ट वन है वो आपको कंप्लीट करना है। फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर से रिलेटेड गाइडलाइन आपको दी गई है और उसके बाद फ्रेंड्स आप इस यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए अब आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले ऑप्शन आपको मिलता है नेशनलिटी का, आप नेशनलिटी सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद है मैरिटल स्टेटस का, आप यहाँ से मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं। यहाँ से टाइप ऑफ डिसेबिलिटी में 40% से अबव है डिसेबिलिटी तो आप यस करेंगे और यहाँ से अपनी कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए आपका जो यहाँ पर राइटिंग जो स्पीड है वो आपकी अफेक्टेड है या फिर आपको फ्रेंड्स स्क्राइब चाहिए नहीं चाहिए, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके यहाँ पर आएंगे आपके इससे रिलेटेड कैटेगरी जो आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप पीएच कैंडिडेट नहीं है सिंपली आप नो कर सकते हैं। कम्युनिटी वाले ऑप्शन पे जाते हैं तो सबसे पहले मान लीजिए जनरल आप सेलेक्ट करते हैं तो कोई ऑप्शन आपका नहीं होगा और फीस में कोई छूट आपको नहीं मिलेगी। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो यहाँ पर देखिए ईडब्ल्यूएस का जो आपका सर्टिफिकेट है उसका सर्टिफिकेट नंबर आपको देना है। इसके बाद फ्रेंड्स सर्टिफिकेट किसने इशू किया है, जैसे तहसीलदार ने, एसडीएम ने, जिला मजिस्ट्रेट ने, वो आपको देना है और ये कब जारी हुआ है उसकी जानकारी आप देंगे। यहाँ पर आपसे कहा गया है एक चार दो हज़ार बाईस के बाद का जारी होना चाहिए। ऐसे ही अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर देखिए क्रीमी लेयर में आप आते हैं तो यस कर सकते हैं, तो आपको कोई रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। और आप नॉन क्रीमी लेयर कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर नो करेंगे और उसके बाद सर्टिफिकेट की जानकारी प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पर भी सेम आपको एसडीएम, जिला मजिस्ट्रेट, तहसीलदार जिसने भी जारी किया है वो आपको यहाँ पर देना होगा और ये भी एक चार दो हज़ार बाईस के बाद का जारी होना चाहिए। फीस की छूट आपको इसमें भी नहीं मिलेगी। अगर आप एस सी एस टी कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में आपको आपका सर्टिफिकेट नंबर जो इशू करने वाली अथॉरिटी है और सर्टिफिकेट इशू डेट आपको देना होगा, पर आपको यहाँ पर फीस में छूट मिल जाएगी क्योंकि S C S T P H female candidate को छूट मिल जाती है। क्वालिफिकेशन में दो तरह के ऑप्शन है, या तो आप ऑलरेडी पास हैं या फिर अपेयरिंग है, तो दोनों ही ऑप्शन में जो भी आपका एप्लीकेबल है वो आप सेलेक्ट करेंगे। और इनमें से आपके पास कौन सी डिग्री है, डिग्री इन एग्रीकल्चर है, डिग्री इन इंजीनियरिंग है, या आपके पास यहाँ मल्टीपल ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, या फिर आपके पास कोई अदर डिग्री है तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पूछेगा कि किस एग्जामिनेशन के लिए आप कंसीडर करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप सिविल सर्विसेज का ऑप्शन मिलेगा, आप इसे ओके कर देंगे। यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है आपके एड्रेस का, तो फ्रेंड्स पूरा एड्रेस जो भी आपका यहाँ पर है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। आपको friends address line one and two में आपको यहाँ पर जानकारी आप जो है प्रोवाइड करनी है। और इसके बाद फ्रेंड्स आप अपना जो डिस्ट्रिक्ट है वो आप प्रोवाइड करेंगे, आपका जो स्टेट है वो आपको यहाँ प्रोवाइड करना होगा और आपका जो पिन कोड है ये आपको यहाँ पर देना है। तो ये बेसिक जानकारी है आपके एड्रेस की जो कि आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद कंटिन्यू टैब पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप एज में छूट चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, और क्यों चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कैटेगरी मेंशन करनी होगी। अब कैटेगरी के लिए आप क्लिक पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए, मान लीजिए आप पाँच नंबर की मान लीजिए एससी कैटेगरी आप हैं तो आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर सकते हैं और आप एज में रिलैक्सेशन ले सकते हैं। नहीं चाहिए तो आप सिंपली नो करेंगे और कंटिन्यू टैब पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद कोई फोटो आईडी कार्ड आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, तो कोई भी एक फोटो आईडी ऑप्शन सेलेक्ट कर लें और उस फोटो आईडी का नंबर आपको देना होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो परसेंटेज है ग्रेजुएशन लेवल में वो आपको यहाँ मेंशन करनी है और ये राउंड फिगर में आपको मेंशन करनी होगी।
इसके अलावा फ्रेंड्स आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट कितने हैं सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के, वो आपको यहाँ पर मेंशन करने हैं। अगर आपके पास ये नहीं है, आपने कभी नहीं दिया है, तो आप इसमें जीरो की एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स सेंटर जो है वो आपको चाहिए यहाँ पर परीक्षा केंद्र के लिए, तो आपको यहाँ पर जाना है और आप सेंटर सेलेक्ट कर सकते हैं। मीडियम सेलेक्ट करना है पेपर वन टू फाइव के लिए, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद छठे और सातवें के लिए वैकल्पिक विषय आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है, तो आपको यहाँ पर सब्जेक्ट्स की लिस्ट यहाँ पर देखिए देखने को मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग जो भी सब्जेक्ट आप लेना चाहें वो आप ले सकते हैं और इसका भी जो मीडियम है वो आपको सेलेक्ट करना है। क्या आप अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम के रहने वाले हैं? अगर हैं तो यस कर सकते हैं और अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं है तो आप सिंपली नो करेंगे। और इसके बाद आपको लैंग्वेज पेपर ए के लिए यहाँ पर देनी होगी, तो आप यहाँ पर पेपर ए के लिए भी लैंग्वेज प्रोवाइड करेंगे और उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए प्रीव्यू सेक्शन आपके सामने ओपन होगा। प्रीव्यू सेक्शन में फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है आप उसे फ्रेंड्स अपडेट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो फ्रेंड्स डायरेक्टली आपको जो सिक्योरिटी कोड दिया गया है ये सिक्योरिटी कोड फिल करने के बाद आप I agree कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जब आपका पार्ट वन कंप्लीट हो जाएगा तो ये आपका ऑप्शन ग्रीन हो जाएगा। इसके बाद आपको अपलोड फोटो साइन पर क्लिक करना है। फोटो एंड साइन के देखिए सैंपल आपको दिए गए हैं। फोटो एंड साइन आपको ऐसे अपलोड करना है जिसके लिए आपको पिक्सल दिए गए हैं। आपको फ्रेंड्स कैसे फोटो एंड साइन को रिसाइज करना है, आप यहाँ पर आकर रिसाइज की जो प्रोसेस है वो आप चेक कर सकते हैं कि इस तरह से आप अपनी फोटो एंड साइन को रिसाइज करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स ब्राउज के माध्यम से आपको फ्रेंड्स आपकी फोटो साइन और इसके अलावा फ्रेंड्स आईडी प्रूफ, जो भी आईडी प्रूफ आपने स्टार्टिंग में नंबर दिया है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। पीडीएफ में नहीं है तो आप जेपीजी में सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद गूगल पर जाकर आपको कई ऑप्शंस मिल जाएंगे जेपीजी टू पीडीएफ के, तो जेपीजी टू पीडीएफ कीजिए और उसके बाद आप यहाँ पर इसे अपलोड करके अपलोड इमेजेस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इससे सेटिस्फाई होने के बाद आप कंटिन्यू टैब पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स ये भी ऑप्शन आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद है सेंटर सिलेक्शन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो सेंटर है वो आपको चूज करना है, आपको लिस्ट मिल जाती है, आपके अकॉर्डिंग सेंटर आप चूज कर सकते हैं। इसके बाद डिक्लेयर करने के बाद आप I have read declare पर क्लिक करेंगे और यहाँ से फॉर्म को सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स फॉर एप्लीकेशन स्टेटस आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपकी प्रोसेस है वो देखिए कंप्लीट हो गई है और इसके बाद आपको व्यू या प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका प्रिंट आउट सेव करके अपने पास से रख सकते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की यूपीएससी में सिविल सर्विसेज प्री एग्जाम 2023 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारी ये अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.